नमस्कार दोस्तों आज हम बात करेंगे VPA वर्चल पेमन अड्रस क्या है VPA इसका फाइदा क्या क्या है इस विडिम देखेंगे चलिए शुरू करते विडियो दोस्तों NPCI ने इंटर्डीस किया था UPA को Unified Payment Interface इसे इंटर्डीस किया था NPCI UPA लाने का फाइदा था कोई भी बैंगिंग आक्टिविटीस जैसे कि fund transfer हो या merchant payments हो, mobile recharge हो यह जो बैंगिंग आक्टिविटीस है आप एक mobile application से कर पाए अब यह जो UPA आप है इसके अंदर एक से ज़धा bank को add कर सकते हैं यह सबसे बड़ा benefit, different banks आप integrate कर सकते हैं यह जो UPA आपके अंदर ताकि हर एक bank जो अपने UPA के अंदर add किया है उज बैंग का जो feature से आप सर्फ एक mobile application से use कर सकते हैं UPA के अंदर अगर आप एक account create करते हैं तो कोई भी bank से link करने के लिए आपको एक address मिलेगा, unique address मिलेगा इसे करते हैं VPA, VPA अधवा UPID इसे use करके UPA आपको track करता है आपको जो कोई भी banking activities से track करते हैं यह जो VPA यूज करके जब कभी भी आप UP के अंदर कोई भी banking transaction करते हैं तो एक ID, transaction ID generate होता है इसे करते हैं UP transaction ID बहुत सारे UP application available है आजकल Google Pay हो, Paytm हो, Bheem UPI हो, Amazon UPI हो, ऐसे बहुत सारे UP application आजकल available है कोई भी UP application से आप अपना account create कर सकते हैं UPI के अंदर वहाँ पर अगर आप bank link करते हैं तो उस bank corresponding एक unique identity मिलेगा इसे करते हैं VPA अधवा UPID यहाँ पर आप अपना मनपसीदा VPA virtual payment address create कर सकते हैं अगर available है तो जरूर आपको OID भी आपको मिलेगा VPA यूज़ करने का सबसे बड़ फाइदा है आपको हर टाइम IFC code, account number और branch name इत्यादी आपको यूज़ करने का जरूरत नहीं है सिर्फ आपको VPA यह जो address दीजिए और आपका transaction हो जाएगा वो जो bank के corresponding एक address, unique address create हो जाता है UP के अंदर और इस address को यूज़ करके आप transaction कर सकते हैं बिन IFC code, account number और branch name UP यूज़ करने का सबसे बड़ा फाइदा यह है किसी को आप पाइसा send कर सकते हैं इसके अलावा किसी से आप पाइसा request कर सकते हैं जी हाँ अगर आपको पाइसा चाहिए और किसी और जो कोई भी UP के अंदर है उससे आप पाइसा request कर सकते हैं एक request बटन होता है, ओजर request बटन अगर आप परस करते हैं, एक account के corresponding, तो जितना पैसा आपको चाहिए वहाँ पर लिखिए, यह जो amount का request उस वेक्ति को उस account को जाएगा, अगर ओजर वेक्ति इंडरस्ट है तो आपको ओपैसा भी मिल जाएगा, जी हाँ कैसे आप पैसा request करें किसी से वीपी यूज़ करके यूपे के अंदर इसका separate वीडियो हमने बनाया है, वीडियो जुरत वाच किजिएगा, गूगल पैपे कैसे आप पैसा request करें, इसका separate वीडियो हमने बनाया है, अब यह जो वीपी अगर आप create किया तो उससे कैसे देखें, वीपे देखने के आपको अपना कोई भी वीपी अप्लिकेशन है, उसका profile के अंदर जाना चाहिए, हर एक बैंक जो अपने आड किया है, उसके अंदर जाकर आप देख सकते हैं, वहां पर आपको अपना वीपी मिल जाएगा, अगर आपने multiple banks आड किया है, आपका यूपी अप्लिकेशन के अ तो वहां पर जब ट्रांसेशन करते हैं, तो वहां पर option आता है, अगर option नहीं आता है तो भी दूसरा bank का जो यूपी अडी है, उसे आप प्राइमरी बना दीजिए, ओटमेटिक लिए यह जो प्राइमरी यूपी अडी से ट्रांसेशन हो जाएगा, गूगल पे अगर आप यूज करते हैं, तो कैसे आप VPA क्रियेट करें, फोन पर यूज करते हैं, तो कैसे आप VPA क्रियेट करें, पेटीम यूज करते हैं, तो कैसे आप VPA क्रियेट करें, इसे यूज करके कैसे आप ट्रांसेशन करें, इन सब का सेपरेट वीडियो में बना है, डिस्क्रिप्शन और आई बटन पे लिंक मिल जाएगा आपसे जरूर वाच करें तो दोस्तों इस विडियों में देखा क्या है VPA विर्चुल पेमेंट अड्रस इसका फाइदा क्या क्या है इस विडियों में इतना ही वीडियो चलोगा तो लाइक करें शेर करें अगर आपको कुछ बड़ाउट है तो राइटन गमन सेक्षन थैंकी जेहिंद वंदे मातरम